हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कैसे आप डिफरेंट डिफरेंट Functions को कंपेयर कर सकते हैं और उनके Time Complexity को कैसे निकाल सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर इससे पहले वाली वीडियोस में मैंने आपको Time Complexity के बारे में बताया था, मैंने आपको तरीके बताए थे कि कैसे आप एक इटरेटिव फंक्शन और कैसे रिकर्सिव फंक्शन की Time Complexity को निकाल सकते हैं। लेकिन अगर क्या हो, अगर दो फंक्शन आपको दिए हों और आपको उनको कंपेयर करना हो, ठीक है, तो उनको आप कैसे निकालेंगे कौन सा ज़्यादा बड़ा है जो ज़्यादा टाइम देगा, ठीक है। तो देखिए उसके लिए एक शॉर्टकट की मैंने यहाँ पर प्रोवाइड की है, ठीक है, इससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाएगी। और कुछ क्वेश्चन मैंने यहाँ पर किए हैं जिससे आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगी, इसको हम सॉल्व करना भी सीखेंगे, ठीक है। और फिर यहाँ पर कुछ लॉग की इन्फॉर्मेशन रखी, कुछ लॉग की प्रॉपर्टीज़ मैंने यहाँ पर लिखी हुई हैं, ठीक है। एक एक करके समझते हैं चीज़ों को। सबसे पहले यहाँ पर देखिए मैंने जो की प्रोवाइड की गई है ये शॉर्टकट की है आपकी एक तरीके से, ठीक है, आप इसको लर्न कर सकते हैं अच्छी तरह से। तो यहाँ पर देखिए big O of log N है, ठीक है। लॉग एन फंक्शन हमेशा क्या होगा, जो एन फंक्शन होगा उससे छोटा होगा, ठीक है, क्योंकि लॉग एन देखिए अगर मैं 64 का लॉग एन निकालता हूँ, लॉग निकालता हूँ और ये बेस टू है ना, बेस टू लॉग है, ठीक है, इसका 64 निकालूंगा तो मुझे ये देखना पड़ेगा कि 64 किसकी पावर में आता है, ठीक है, 2 की पावर कितने में आता है, 6 में आता है शायद 64, 2 4 8 16 32 64, 2 की पावर 6 में आता है। तो इसका आंसर कितना निकल के आएगा, इसका आंसर निकल के आएगा 6, ठीक है। तो ये हमेशा छोटी वैल्यू देगा जो कि 64 से कम होगी एन के कंपैरिजन में, ठीक है, क्योंकि एन हमारा 64 था, लेकिन लॉग टू एन ने क्या करा, लॉग टू एन ने क्या करा, इसको 6 वैल्यू दे दी। तो हमेशा log two, log to N हमेशा छोटा होगा एन से, ठीक है, और आपका एन लॉग एन हमेशा बड़ा होगा एन से, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर लॉग एन में हम लोग क्या कर रहे हैं, एन को मल्टीप्लाई कर दे रहे हैं, तो 64 में 6 और बड़ा मल्टीप्लाई हो जा रहा है तो आपका ये बड़ा हो जाएगा। फिर आता है आपका कोई भी एन का कांस्टेंट, एन की पावर कोई कांस्टेंट है, मतलब जैसे अगर एन मैंने 64 लिया तो इसकी पावर कोई कांस्टेंट जैसा 2 है या 3 है, ठीक है, 64 की पावर 3, तो ये हमेशा क्या होगा, एन लॉग एन से बड़ा होगा। उसके बाद आता है आपका कांस्टेंट की पावर एन, कोई कांस्टेंट है, ठीक है, जैसे 64 है उसकी पावर एन है, ठीक है, जैसे एन की वैल्यू मान लीजिए 1000 है, तो एन यहाँ पर 64 की पावर, पावर 1000 है, तो वो हमेशा बड़ा होगा किससे, एन की पावर कांस्टेंट से, ठीक है, और उससे भी बड़ा होगा एन का फैक्टोरियल, ठीक है। तो अगर आपको ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन मिलते हैं तो उसको आप डायरेक्ट सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं मिलते हैं, ठीक है, तो उसको आप कैसे करेंगे उसके पीछे का लॉजिक भी आपको बताएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन हमें दिख रहा है एन की पावर रूट एन और एन की पावर लॉग एन। तो यहाँ पर देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, और यहाँ पर देखिए आपको लॉग की प्रॉपर्टीज भी याद होनी चाहिए, ठीक है, क्योंकि हम यहाँ पर लॉग की प्रॉपर्टी से हेल्प लेंगे। तो यहाँ पर देखिए लॉग एम की पावर एन क्या होता है, एन लॉग एन, पावर क्या आ जाती है, आगे आ जाती है। उसके बाद है लॉग एम इंटू एन, अगर दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं log m plus log n.
फिर यहाँ पर आता है आपका लॉग एम अपॉन एन, तो यहाँ पर डिवाइड में क्या होता है, माइनस हो जाता है, जैसे मल्टीप्लाई में प्लस होता है वैसे यहाँ पर माइनस हो जाता है। और यहाँ पर देखिए ये मेन लास्ट प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट है, ए की पावर लॉग और ये बेस है, ठीक है, बेस एन, मतलब ये बी यहाँ पर कुछ भी हो सकता है, यहाँ से हम टू लेंगे ज़्यादातर, तो यहाँ पर लॉग टू एन मान लीजिए, तो यहाँ पर क्या होगा, एन आगे आ जाएगा, ए ऊपर चले जाएगा, ठीक है। ये प्रॉपर्टी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। तो पहला क्वेश्चन मेरे नज़र में आया, ठीक है, कि एन की पावर लॉग एन है, तो यहाँ पर देखिए अगर जो सेम सेम होता है तो उसको हम इतना ज़्यादा मायने रखते हैं, यहाँ पर भी एन है, यहाँ पर भी एन है, ठीक है। फ़र्क किस चीज़ से पड़ेगा, ये पावर से। अब मुझे अगर ये पता चल जाए कि रूट एन और लॉग एन में कौन बड़ा है, तो मैं आराम से निकाल सकता हूँ कि इन दोनों फंक्शन में से कौन बड़ा फंक्शन होगा, ठीक है। ये मान लीजिए ये हमारा फंक्शन एफ एन है और ये जो फंक्शन है ये आपका जी एन फंक्शन है। तो देखिए इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ एन की पावर रू वन अपॉन टू और ये है आपका लॉग एन। हमें पता है कि लॉग एन क्या करता है, हमेशा एन की वैल्यू को डिक्रीज करता है और रूट भी डिक्रीज करता है। जैसे अगर मैं रूट सिक्सटी फोर लिखूंगा तो ये मुझे क्या बताएगा, सिक्सटी फोर किसका रूट है, एट का, ठीक है। और यहाँ पर लॉग एन लिखूंगा तो ये मुझे क्या बताएगा कि किसकी पावर में ज़्यादा है। अगर यहाँ पर बेस टू है, ठीक है, बेस टू लॉग एन है, ठीक है, तो ये टू की पावर कौन सी है, ये टू की पावर सिक्स है, तो एट हमें सिक्स से बड़ा दिखाई दे रहा है, ठीक है। अगर ए एन की वैल्यू कोई मैंने छोटी रखी हुई है तो ठीक है। अगर मैं यहाँ पर कोई बड़ी वैल्यू रखता हूँ, जैसे टू की पावर वन ट्वेंटी एट रखा मैंने, इसका रूट निकाल रहा हूँ मैं, तो यहाँ पर आंसर कितना आएगा इसका, टू की पावर सिक्सटी फोर, जो कि हमेशा बड़ा होगा किससे, लॉग टू की पावर टू की पावर वन ट्वेंटी एट, जिसका आंसर आएगा वन ट्वेंटी एट, जो कि काफ़ी बड़ा नंबर है। तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर एक काफ़ी बड़ा नंबर रख सकते हैं, ठीक है, यहाँ पर वैल्यूज़ पे, जैसे कि मैंने रखा टू की पावर वन ट्वेंटी एट, काफ़ी बड़ा नंबर है, और यहाँ पर टू की पावर वन ट्वेंटी एट रखा मैंने लॉग में भी, दोनों साइड सॉल्व किया तो यहाँ मिलेगा मुझे वन ट्वेंटी एट, यहाँ मुझे कितना मिलेगा टू की पावर सिक्सटी फोर, जो कि काफ़ी बड़ा नंबर होता है। तो इस केस में हमें डायरेक्ट पता चल रहा है, इस केस में हमें डायरेक्ट पता चल रहा है कि आपका ये एन की पावर वन अपॉन रूट टू हमेशा बड़ा होगा लॉग टू एन से। और अगर आप यहाँ पर देखें, ऊपर देखिए जो मैंने टेबल बनाई है, मैंने यहाँ पर लिखा है एन की पावर कोई कांस्टेंट होगी तो वो हमेशा किससे बड़ी होगी, लॉग एन से बड़ी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर इससे भी आप देख सकते हैं, ठीक है, दोनों तरीके से आप देख सकते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। दूसरे क्वेश्चन में हमें क्या मिल रहा है यहाँ पर, टू की पावर एन और लॉग एन, इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पहले क्वेश्चन में तो बेस सेम था, यहाँ पर बेस भी सेम नहीं है, यहाँ टू की पावर एन है, यहाँ एन लॉग एन है, तो इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए आप तो एक इंट्यूशन लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए कौन सी प्रॉपर्टी ली, कांस्टेंट की पावर एन और एन लॉग एन है, वो हमें यहाँ पर दिख रहा है साफ कि यहाँ पर एन लॉग एन है और यहाँ कांस्टेंट की पावर एन है, ठीक है। ये दो कंपेरिजन हो रहे हैं इसका और इसका, तो यहाँ पर हमें दिख रहा है कांस्टेंट की पावर एन हमेशा ही बड़ा होगा एन लॉग एन से, ठीक है। तो क्या पता हो सकता है आप एग्जाम में इस टेबल को भूल जाएं, जो मैंने की प्रोवाइड किया इसे भूल जाएं, तो कैसे सॉल्व करेंगे। तो आपको कुछ नहीं करना है, दोनों साइड लॉग ले लेना है। क्या लेना है, बोथ साइड लॉग ले लेना है, ठीक है, लॉग लेना है। अगर लॉग ले लेंगे तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, लॉग टू की पावर एन और यहाँ हो जाएगा लॉग n log n, ठीक है। इसको अब आप सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। अब ये मत कीजिएगा कि अगर लॉग भी भूल गए तो, लॉग की प्रॉपर्टीज भूल गए तो क्या होगा, तो फिर तो आपको क्वेश्चन हो ही नहीं सकता। तो यहाँ पर क्या प्रॉपर्टी बताइए मैंने, देखिए लॉग एम की पावर एन होता है तो एन आगे आ जाता है और लॉग एम रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर एन आगे आ जाएगा और यहाँ पर लॉग टू बचेगा और ये लॉग टू बेस टू होगा, यहाँ पर, यहाँ पर भी बेस टू में है, ठीक है, यहाँ पर ये भी बेस टू में है, ये भी बेस टू में है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमें पता है लॉग टू जिसका बेस और अगर वैल्यू सेम हो जाती है तो वन हो जाता है, तो यहाँ पर तो एन आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर कितना आएगा देखिए, ये आपको प्रॉपर्टी लग जाएगी, ये हो जाएगा लॉग टू एन प्लस, क्योंकि ये मल्टीप्लाई है ना, ये एम इंटू एन है, ये एम है, ये एन है, तो ये दोनों मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो यहाँ पर, यहाँ पर कितना आ जाएगा लॉग एम इंटू एन, मतलब log n plus log two log two n, ठीक है। अब देखिए, अब देखिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एन की वैल्यू कुछ मान लूँगा, ठीक है। जैसे एन की वैल्यू मैंने मान ली टू की पावर वन ट्वेंटी एट, कोई बड़ी वैल्यू मान रहा हूँ फिर से मैं, ठीक है। तो यहाँ पर कितना जाएगा टू की पावर वन ट्वेंटी एट, और यहाँ पर कितना जाएगा देखिए, ये हो जाएगा आपका लॉग टू एन क्या वैल्यू देगा, वन ट्वेंटी एट वैल्यू देगा, और ये कितनी वैल्यू देगा, पहले तो अंदर वाला ये लॉग एन है, ये वैल्यू देगा वन ट्वेंटी एट, इसके बाहर से लॉग लग जाएगा, ठीक है, लॉग टू वन ट्वेंटी एट, और वन ट्वेंटी एट किसका होता है आपका सिक्सटी फोर का दुगना वन ट्वेंटी एट, तो यहाँ पर सेवन एट सॉरी टू की पावर एट, ठीक है, तो ये एट दे देगा, एट प्लस वन ट्वेंटी एट, और यहाँ पर कितना आ रहा है टू की पावर वन ट्वेंटी एट, जो कि यहाँ पर बड़ा है। इसका मतलब हमें पता चल गया कि ये क्या है, इससे बड़ा है, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन भी हमारा सॉल्व हो गया, ठीक है। इस तरह से आपको सॉल्व करना है लॉग लगा के। अब थर्ड क्वेश्चन हमारे यहाँ पर मिलता है हमें एन की पावर फोर अपॉन फाइव और एन लॉग एन, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, ये एन की पावर कांस्टेंट है और यहाँ पर क्या है एन की पावर लॉग एन है। तो यहाँ पर देखिए, ठीक है, अगर हम प्रॉपर्टी से मैच करना चाहें तो कोई कोई प्रॉपर्टी मैच हो रही है कांस्टेंट लॉग एन की पावर सी कांस्टेंट हो गया, और यहाँ पर ऐसा कोई नहीं है जहाँ पर हम एन की पावर लॉग में है, ठीक है, हमने यहाँ पर नहीं दिया है कि मैं एन की पावर लॉग में, तो इसको कैसे सॉल्व कर लेंगे आप, तो यहाँ पर देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे, हम लोग ले लेंगे फिर से लॉग, तो बोथ साइड लॉग ले लेंगे, तो यहाँ कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका एन की पावर फोर अपॉन फाइव और यहाँ हो जाएगा आपका लॉग एन की पावर लॉग एन, ठीक है। तो यहाँ ये कितना बन जाएगा four upon five log n, और यहाँ आ जाएगा आपका आगे से आ जाएगी पावर लॉग एन और लॉग एन, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो कॉमन होता है उस पार्ट को आप काट दीजिए क्योंकि उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कट गया ये। अब बचा यहाँ पर लॉग एन, तो यहाँ पर फोर अपॉन फाइव है और यहाँ पर है लॉग एन, ठीक है। तो हमें देखिए कांस्टेंट की वैल्यू से बड़ा होगा हमेशा, कांस्टेंट की वैल्यू से हमेशा क्या होगा, बड़ा होगा लॉग एन। ठीक हो गया, ये हमारा सॉल्व होगा। यहाँ पर फोर्थ क्वेश्चन लेंगे, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी। यहाँ पर देखिए लॉग लॉग एन है और लॉग एन है, तो अगर सिंप्लीफाई करके लिखूँ तो लॉग लॉग एन और यहाँ पर क्या है हमारा लॉग एन की पावर वन अपॉन टू। ठीक है, यहाँ पर देखिए आप क्या कर सकते हैं, तो डायरेक्ट वैल्यू इसमें रख सकते हैं, या तो आप ये चेक कर सकते हैं कि लॉग एन और यहाँ पर जो लॉग एन है इसका अंडर रूट है, इन दोनों में से ये लॉग एन में से और लॉग एन के अंडर रूट में से हमेशा ये बड़ा होगा, ये वाला बड़ा होगा। उसमें भी आप क्या कर रहे हैं, फिर से लॉग लगा दे रहे हैं, मतलब इस ये लॉग एन की वैल्यू को और छोटा कर रहे हैं, डिक्रीज कर रहे हैं, जबकि ये डिक्रीज नहीं हो रहा है। तो इसका मतलब है हमेशा ये क्या होगा, बड़ा होगा। ये थोड़ा लॉजिकली मैंने आपको बताया, ठीक है, कि आप ऐसे भी देख सकते हैं ताकि आपका टाइम बचे, ठीक है, क्योंकि एग्जाम में आपका टाइम ही बचाना सबसे इंपॉर्टेंट काम होता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए मैंने सारे क्या किया, मैंने कहा लॉग एन को लॉग एन अंडर रूट से कंपेयर किया, तो मुझे पता चला कि जो लॉग एन होगा वो हमेशा छोटी वैल्यू देगा लॉग एन के अंडर रूट से। ठीक है, और उस पर भी हम लोग क्या कर रहे हैं, फिर से लॉग लगा रहे हैं, और हमें पता है लॉग क्या करता है, डायरेक्ट पावर को चेक करता है। तो यहाँ पर ये जो वैल्यू होगी लॉग एन वाली ये और डिक्रीज होगी, तो इसका मतलब है ये वैल्यू हमेशा बड़ी होगी इससे, तो यहाँ पर ये बड़ा होगा इससे। तो इस तरह से भी आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट अप्रोच मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर, ताकि आप हर तरीके से कर सकें। यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन ले लेंगे, ठीक है, और ये जो पीडीएफ आपको हमारे गिटहब अकाउंट से मिल जाएगी और टेलीग्राम अकाउंट से मिल जाएगी। मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा आप टेलीग्राम अकाउंट को भी ज्वाइन कर लें और गिटहब अकाउंट को भी ज्वाइन कर लें, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन हमें एन लॉग एन और एन लॉग एन है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अगर आप लॉजिकली सोचें कि एन की पावर लॉग एन है, ठीक है, और यहाँ एन मल्टीप्लाई हो रहा है लॉग एन से, हमें ये चीज़ साफ पता चलती है कि जब भी किसी भी वेरिएबल पावर है, एन की कोई पावर है हमारी लॉग एन, तो वो ज़्यादा एक्सपोनेंशियल ज़्यादा तेज़ी से बढ़ेगी। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर एन की वैल्यू 64 ले लूँ, ठीक है, तो यहाँ पर जाएगा 64 की पावर और एन 64 क्या होगा, two four eight sixteen thirty two sixty four, sixty four की पावर सेवन, ये हमेशा बड़ी होगी 64 इंटू सेवन से, क्योंकि यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन हमेशा छोटा होता है पावर से। तो हमें ये देखने को मिल रहा है कि जो एन लॉग एन है वो क्या है आपका बड़ा है एन इंटू लॉग एन से। वैल्यू पुट करके भी देख सकते हैं आप, ठीक है, या तो आप लॉग लगा के भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैं वैल्यू पुट करके कर रहा हूँ, यहाँ पर मैंने वैल्यू पुट करी तो मुझे दिख रहा है 64 की पावर सेवन हमेशा बड़ा होगा मल्टीप्लिकेशन से, क्योंकि जो मल्टीप्लिकेशन होता है वो हमेशा छोटा होता है पावर से, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। अगर सेम नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा है, सेम नंबर की पावर निकल रही है, तो यहाँ पर हमेशा पावर बड़ी होगी, ठीक है।
तो कुछ क्वेश्चन आपके लॉजिकली हो जाएंगे, कुछ क्वेश्चन में आपको यहाँ पर सिर्फ बिना पेन उठाए काम करना पड़ेगा और कुछ में आपको पेन चलानी पड़ेगी, क्योंकि कभी कभी क्वेश्चन आपके इतने टिपिकल बन जाते हैं, ठीक है। अब जैसे टू की पावर एन है और एन की पावर टू है, ये तो हमें साफ कंपैरिजन की से ही देखने को मिल जाएगा, जो हमने ऊपर देखा है कि कांस्टेंट की पावर एन है और किसी वेरिएबल की पावर कांस्टेंट है। तो यहाँ पर देखिए कौन सा बड़ा है, हमने क्या लिखा था, कांस्टेंट की पावर एन हमेशा क्या होगा, बड़ा होगा किसी भी एन की पावर कांस्टेंट से। तो ये तो साफ पता चल जाएगा अगर आपको टेबल याद होगी तो। अगर टेबल याद नहीं हुई तो आप कर लेंगे लॉग ले लेंगे, लॉग टू की पावर एन और यहाँ पर लॉग एन का स्क्वायर, तो ये कितना बन जाएगा एन लॉग टू, ठीक है, और यहाँ कितना बन जाएगा टू लॉग, ठीक है। तो यहाँ पर से देखिए ये हो जाएगा आपका एन और ये हो जाएगा टू लॉग एन, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हमें पता है कि एन जो होता है वो क्या होता है, बड़ा होता है लॉग एन से, चाहे उसमें कितने भी आप कांस्टेंट मल्टीप्लाई कर दें, तो ये हमेशा बड़ा होगा। अब आते हैं सेवेंथ क्वेश्चन में, ठीक है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है आपका। इसमें हम लोग क्या करेंगे, देखिए इसमें पता नहीं चल रहा है वैसे क्या करना क्या है, ठीक है, कि कैसे होगा, ठीक है। वैसे अगर आप अंदाज़ा लगाएंगे तो फिर भी आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर इतने अच्छे से नहीं हो पाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर से देखिए पहले अप्रोच क्या करूँगा, एन से एन, तो यहाँ पर एन बचेगा और लॉग एन बचेगा, यहाँ हो जाएगा एन लॉग एन, ठीक है, और दूसरा बचेगा यहाँ एन की पावर लॉग एन की पावर टेन। तो यहाँ पर क्या है, किसी नंबर को लॉग एन को हम लोग क्या कर रहे हैं, एन से मल्टीप्लाई करा रहे हैं, और फिर हम लॉग एन की पावर कोई कांस्टेंट टर्म है, तो यहाँ पर थोड़ा टिपिकल पड़ सकता है कि अगर यहाँ पर एन होता तो मैं डायरेक्ट बता देता। मान लीजिए अगर ऐसा होता लॉग एन की पावर एन था और यहाँ पर होता एन लॉग एन, तो हम ये डायरेक्ट आंसर बता देते कि कौन सा बड़ा होगा, ये बड़ा होता, सिंपल सी बात है, क्योंकि किसी की भी किसी की भी पावर, ठीक है, हमेशा बड़ी होती है उसके मल्टीप्लिकेशन से, ठीक है। लेकिन यहाँ पर कोई कांस्टेंट वैल्यू है, तो कभी कभी हो सकता है कि आप वैल्यू ऐसी रखें कि स्टार्टिंग में वैल्यू छोटी आए और बाद में वैल्यू बढ़ जाए, तो उस केस में हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर वैल्यू रख के देखनी पड़ेगी, ठीक है, या तो लॉग लेके रखना पड़ेगा। तो अगर मैं यहाँ पर लॉग ले लेता हूँ, ठीक है, तो कैसे सॉल्व होगा, यहाँ पर से इसको हटा देता हूँ मैं, ये एन स्क्वायर था हमारा और ये था हमारा एन। तो देखिए यहाँ पर लॉग ले ले रहा हूँ मैं बोथ साइड, तो ये कितना हो जाएगा लॉग एन का स्क्वायर लॉग एन, और हो जाएगा आपका लॉग एन लॉग एन की पावर टेन, ठीक है। ये क्या हो जाएगा, देखिए प्रॉपर्टी लग जाएगी इसमें, तो ये हो जाएगा लॉग एन का square plus log log n, और यहाँ कितना हो जाएगा log n plus log log n की पावर टेन, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट लाइन में कंपैरिजन करेंगे अगर, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा two log n plus log log का एन, और यहाँ हो जाएगा log n plus log ten log log n, ठीक है।
तो देखिए यहाँ पर यहाँ पर लॉग एन है, यहाँ लॉग एन टू से मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है, यहाँ लॉग लॉग एन है, यहाँ पर लॉग लॉग एन है, यहाँ पर टेन से मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर हमें दिख रहा है कि यहाँ पर टेन से ज़्यादा मल्टीप्लाई हो रहा है, ठीक है, टेन से ज़्यादा मल्टीप्लाई हो रहा है ये वाला n log n log n, ठीक है, और लॉग एन कितना हो रहा है, टू से मल्टीप्लाई हो रहा है। तो अब इस केस में क्या करेंगे, कोई वैल्यू रख के देख लीजिए, कोई बड़ी सी वैल्यू, ठीक है, अगर आपको अंदाजा नहीं आ रहा तो एन की पावर ली टू की पावर वन ट्वेंटी एट, तो यहाँ पर टू की पावर वन ट्वेंटी एट रखूंगा तो कितना आ जाएगा, वन ट्वेंटी एट आ जाएगा, one twenty eight into two plus यहाँ कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी एट, और फिर वन ट्वेंटी एट का भी आपका लॉग निकल जाएगा, तो आपका आ जाएगा यहाँ पर एट, एट आ जाएगा, प्लस यहाँ कितना आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा आपका वन ट्वेंटी एट, और यहाँ प्लस होकर कितना आ जाएगा टेन इंटू एट, यहाँ पर आ जाएगा एट्टी, यहाँ पर आ जाएगा वन ट्वेंटी एट, और यहाँ पर प्लस नहीं होगा, यहाँ कॉमा होगा, और यहाँ आ जाएगा आपका टू फिफ्टी सिक्स प्लस एट, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये वैल्यू हमें यहाँ पर बड़ी देखने को मिल रही है, तो ये आपकी वैल्यू बड़ी हो जाएगी। अब हम आ जाते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पर हमारा ये क्वेश्चन है मिल रहा है, तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर आ रहा है थ्री की पावर थ्री एन की पावर रूट एन, और यहाँ पर है टू की power n log two n. तो यहाँ पर क्या करेंगे, लॉग ले लेंगे बोथ साइड, लॉग ले लेंगे बोथ साइड, इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। लॉग ले लूंगा तो कितना हो जाएगा, लॉग थ्री एन की पावर रूट एन, और यहाँ कितना हो जाएगा लॉग टू की पावर रूट एन, और यहाँ पर पावर में ही है लॉग टू एन, ठीक है। तो देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे, ये आपका थ्री एन रूट एन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना, टू की पावर लॉग टू एन की पावर अंडर रूट एन, ठीक है। यहाँ पर इसको ऐसे लिख सकता हूँ, तो इसको यहीं पर ऐसे लिखूंगा टू की पावर लॉग एन की पावर अंडर रूट एन, ठीक है। लग रही है ये हमारा है टू है और फिर लॉग है, ठीक है, फिर कोई वैल्यू है बी, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ ना। यहाँ पर देखिए मैंने प्रॉपर्टी लिखवा रखी है आपको कि लॉग ए की पावर लॉग है, ठीक है, और एन है, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या करते हैं, एन को आगे ले आते हैं, लॉग ए को ऊपर ले आते हैं, तो इसको मैं ऐसे लिख लूँगा। तो यहाँ पर इसको कैसे लिख लेंगे नेक्स्ट लाइन से, ये तो ऐसे रहेगा थ्री एन की पावर अंडर रूट एन, और यहाँ पर आपका ये बन जाएगा आपका एन की पावर रूट, और यहाँ बन जाएगा आपका इसकी पावर ये आ जाएगा, ये हो जाएगा लॉग टू की पावर टू, और ये जो भी जितने भी लॉग हैं वो सब बेस टू वाले हैं, ठीक है। तो ये कैसे सॉल्व हो जाएगा, लॉग टू वन हो जाएगा आपका वन, और ये हो जाएगा एन की पावर रूट एन, और ये हो जाएगा थ्री पावर एन रूट एन, तो ठीक है। तो हमें दिख रहा है यहाँ पर कोई कांस्टेंट से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये हमेशा क्या होगा आपका बड़ा होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग क्या कर सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट Functions को कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा, हमारा एक दूसरा चैनल भी है CS Geeks two point O, जहाँ पर हम आपके गेट के रिलेटेड सब्जेक्ट जो सी एस सी में पूछे जाते हैं वो वहाँ पर कवर करते हैं। तो अगर आपको सी एस सी के सब्जेक्ट्स पढ़ने में इंटरेस्ट है, जैसे डाटा स्ट्रक्चर हो गया, एल्गोरिथम हो गया, सी हो गया, डाटाबेस हो गया, ठीक है, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, वहाँ पर डिटेल में हम लोग वहाँ पर पढ़ा रहे हैं। और साथ ही साथ हम लोग आपके वहाँ पर गेट के क्वेश्चन भी सॉल्व करवा रहे हैं आपको, ताकि आपको और डिटेल में अच्छे से आपकी तैयारी हो सके और इंटरव्यू के लिए आप अच्छे से प्रिपेयर हो सकें। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पर आपको आई बटन पे भी फ्लैश हो रहा होगा, उस पर जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही रखेंगे। Thank you watching, good bye, take care.